Hello and welcome to Learn with Hema's class my dear students आज हम करेंगे एट्थ स्टैंडर्ड का Marathi सब्जेक्ट और उसका फिफ्थ chapter ghatat ghat varandha घाट। ये लिखा है महेश तेंदुलकर ने और इनकी बहुत सारी किताबें इन्होंने लिखी है, बहुत ही प्रसिद्ध लेखक है, बहुत सारी किताबें उन्हें लिखी हैं और इस उनकी लिखी गई एक किताब भटकंती भटकंती अनलिमिटेड, इस किताब से ये जो chapter है, इस किताब का एक पार्ट है। बहुत ही मज़ेदार इंटरेस्टिंग chapter है, बहुत ही ब्यूटीफुल डिस्क्रिप्शन इस chapter के अंदर किया गया है अबाउट वरंदा घाट। और इसमें यह भी बताया गया है कि अगर घाट है तो वरंदा घाट है, वरना उसके सामने सारे दूसरे घाट फीके हैं या पानी कम चाय है। तो चलिए शुरू करते हैं किस तरीके से इतने ब्यूटीफुली वर्ड्स ब्यूटीफुल वर्ड्स को से इन्होंने इस chapter को, इस वरंदा घाट को डिस्क्राइब किया है। ज्येष्ठ महीना सुरू झाला की पावसाचे वेध लागतात, है ना। ज्येष्ठ महीना शुरू होता है कि बारिश की रिमझिम रिमझिम चालू हो जाती है। सोसाट्याचा वारा आणि पहिल्या पावसाची सरींची वार्ता पसरवणारा मातीचा सुगंध हे अगदी प्रत्येक वर्षी येतच असतं, तरीही ते दरवेळी नवीन वाटतं। यानी कहते हैं ना, सुम जुम हवा के साथ में जो बारिश की सरी आती है, उसी के साथ मिट्टी की एक अजीब सी खुशबू, मस्त वाली खुशबू आती है। तो वो खुशबू हर साल आती है ऐसा, लेकिन हर बार कुछ ना कुछ नया रूप लेकर आती है अपने साथ में, हमेशा वो कुछ नया ही लगती है। बचपन में बालपणी बेफाम होऊन, मतलब एकदम बिंदास होकर हम जो गाते थे, ये ग ये ग सरी माझे मडके भरी, है ना, इस ताल पे हम गाते थे, नाचते थे और पूरा बारिश में भीग जाते थे। और जो हमारे आजी आजोबा थे वो हमको सिखाते थे किस तरह से कागज़ की बोट बनाना, और फिर कागज़ की बोट बनाकर हम फिर से वेट करते थे कि कब बारिश आए, कब पुडल्स भरे, नाले भरे और कब हम अपनी बोट उसके अंदर पानी में चलाए। तो ये तो हमारी बचपन की यादें ही थी। तो हम हमेशा हर साल बारिश की उसी उत्सुकता से इंतज़ार करते थे कि कब बारिश आएगी और कब हम ये सब चीज़ें वापस करेंगे। और देखते ही देखते अब हम बड़े हो गए, अब हमें इंद्रधनुष दिखाई दे रहा है आसमान में, लेकिन अब हमें समझ में आ रहा है बारिश का असली मतलब क्या है। बचपन में तो हम सिर्फ भीगने का काम करते थे और पेपर की बोट बना के पानी में छोड़ने का काम, उसके अलावा हमको बारिश की ज़रूरत नहीं थी। लेकिन अब हमें पता चलता है कि बारिश जो है कुछ अलग ही नज़ारा अपने साथ लेकर आती है, जैसे कि इंद्रधनुष के रंग होते हैं। और आज भी हमें उतनी ही उत्सुकता से बारिश का इंतज़ार रहता है जितना कि बचपन में था। तो अर्थ उमगू लागतात, बरसण्याचा अर्थ कळू लागतो आणि हुरहुर तळमळ अशा शब्दांचा थेट प्रत्यय येऊ लागतो। हुरहुर क्या होती है, तळमळ क्या होती है, यानी जो क्यूरियोसिटी वो क्या होती है, ये सब अब हमें समझने लग गया है।
पावसाच्या आगमनाने गतकाळातले ते क्षण पुन्हा जिवंत होतात। लेकिन जैसे ही बारिश आती है तो हमको हमारी बचपन की यादें फिर से हमारे आंखों के सामने तरोताज़ा हो जाती है। डोळ्यांसमोर येऊ लागतात, हमारे आंखों के सामने आ जाती है आणि कधी कधी पाण्यामधून अलगदपणे वाहूनही जातात। और कभी कभी आंखों में आंसू का रूप लेकर वो बहने भी लगते हैं। फिर पता चलता है कि मग डोळ्यातला कोणता आणि ती बाहेरचा कोणता तेच कळत नाही। तो पता ही नहीं चलता है कि आंखों में से कौन सा पानी निकला है और बारिश का कौन सा पानी है। असं बरंच काही अनुभवायचं असेल तर वरंधा घाट गाठलंच पाहिजे। तो ऐसे बहुत सारा अगर आपको एक्सपीरियंस चाहिए बरसात का अच्छा अच्छा तो आपको वरंधा घाट तो बिल्कुल आना ही चाहिए। अब वरंधा घाट के बारे में देखिए, बहुत ही सुंदर तरीके से यहाँ पे डिस्क्रिप्शन किया है, मज़ा आ जाएगा। पुण्याहून महाडकडे जाताना हिरव्या हिरव्या रंगाची झाडे पाहत पाहत पावसाळ्यातले टिपिकल पावसाळी कुंद वातावरण एन्जॉय करत करत प्रवास सुरू असतो। यानी हम पुणे से महाड़ की तरफ जाते समय रास्ते में पूरे जगह हरे भरे हरे भरे झाड़ हमें दिखाई देते हैं और जो बारिश के मौसम का जो टिपिकल फॉग बोलते हैं ना, बादल, कुंद, कुंद यानी बादल, फॉग, फॉगी एरिया जो फॉगीनेस जो होता है वो वैसा वाला वातावरण है ना, एकदम क्लाउडी वैसा वाला वातावरण पूरा एंजॉय करते करते हमको ट्रैवल करने में बहुत मज़ा आता है। और ये ट्रॅव्हलिंग बंदिस्त गाडीत सुक्याने करण्यात जितकी मजा असते त्याही पेक्षा जास्त दोन चाकीवर अंग भिजवत करण्यात असते। और ये जो मज़ा है ट्रैवल करने का ऐसे बादल वाले घाट से, एरिया से, तो आप सूखे सूखे बंद गाड़ी में बैठे, कार में बैठे आप ट्रैवल कर रहे हो, मज़ा ले रहे हो आजू बाजू का, तो ये जो है इसमें इतना मज़ा नहीं है जितना आप टू व्हीलर पे भीगते हुए इस जगह का मज़ा लोगे। वाओ, टू व्हीलर पे भीगते हुए ऐसे घाट में जाना, वाओ, बहुत बहुत मज़ा आएगा। पावसाचं पाणी अंगावर घेत, बारिश का पानी अपने शरीर पे लगाते हुए आणि रस्त्यावरून येणाऱ्या जाण्या जाणाऱ्यांच्या अंगावर उडवत, बहुत मज़ा आता है। देखो बारिश का पानी तो हम पे तो आ ही रहा है, लेकिन जब हम ट्रैवल करते हैं रास्ते में गाड़ी चलाते हुए जाते हैं तो आने जाने वालों के ऊपर जो जमा हुआ जमा हुआ पानी रहता है वो उछलता है, है ना। येणाऱ्या जाणाऱ्यांच्या अंगावर उडवत, बेफाम वारा छातीवर झेलत, एकदम बिंदास छाती पे हवा झेलते हुए, आवडती गाणी गुणगुणत, है ना, अपनी मनपसंद गाने गुनगुनाते हुए पावसाळी प्रवास करण्यातली मजा तर काही औरच असते। और ऐसे अब आप सोचो, इमेजिन करो, आप टू व्हीलर पे हो, आप हो आपके लाइफ पार्टनर के साथ में या फ्रेंड के साथ में या अकेले भी, तो बिंदास वहाँ पे जाओ या अपने फ्रेंड सर्कल ट्रिप के साथ में जाओ, खुली हवा में भीगते हुए भीगते हुए जाओ, हवा लगती है आपके सीने पे, हवा लगती रहती है और गाने गुनगुनाते हुए भीगते हुए जाओ, कितनी मज़ा आती है। असा शरीर गारठवणारा आणि मनाला उभारी देणारा प्रवास कधी संपूच नये असे वाटते। तो ये जो मन को ठंडक देने वाला, दिल को ठंडक देने वाला जो है और मन में जो खुशी देने वाला होता है इतना, तो ये जो ट्रैवल है ये कभी ख़त्म ही नहीं होना चाहिए ऐसे लगता है। पण पाहता पाहता मैलांचे दगड मागे पडतात जा पडत जातात आणि आपण येऊन पोहोचतो ते वरंधा घाटात। लेकिन देखते ही देखते मील से मील हम आगे बढ़ते जाते हैं, मीलों मील, और बाकी का सब पीछे रह जाता है रास्ता और हम आके पहुंच जाते हैं हमारे वरंधा घाट पर। Ghatat ghat varandha घाट, बाकी सब घाटियाँ। यानी ये सिंपल कहा गया है कि घाट में अगर कोई घाट है तो वो है वरंधा घाट और बाकी सब उसके सामने एकदम मामूली घाटियाँ हैं। इसे असे इथे आल्यावर वाटते और यहाँ पर आने के बाद बिल्कुल ऐसा ही लगता है कि वरंधा घाट जैसा घाट तो कोई नहीं। पाण्यावर झुकलेल्या हिरव्या गच्च झाडीतून रोरावत बाहेर येणारे धबधबे, दरीतलं हिरवं रान, ढगाळलेले डोंगर, पावसाची संततधार, मोठ्या मोठ्या दगडांवर आसूड मारत धावत खळाळत वाहणारे पाणी असे निसर्गाचे विहंगम दृश्य डोळ्यांसमोर येते आणि नजरेचे पारणे फेडून जाते। वाह, क्या डिस्क्रिप्शन दिया है यहाँ पे। आप देखो कि पाण्यावर झुकलेल्या हिरव्या गच्च झाडीतून, मतलब जो झाड़ियाँ हैं वो ऐसे झुके हुए हैं पानी के वजह से, मतलब बारिश का या जो भी स्ट्रीम ऊपर से आती है उसके वजह से ये झुके हुए हैं और वो जो स्ट्रीम है वहाँ से होके फटाफट फटाफट आवाज़ करते हुए एकदम धबधबे, झरने जो हम बोलते हैं वो गिरते रहते हैं। दरीतलं हिरवं रान यानी वैली, वैली में जो पूरा ग्रीन फॉरेस्ट है, ढगाळलेले डोंगर जो बादल पूरे बादलों से ढके हुए हैं, है ना, पावसाची संततधार और कंटिन्यूअस जो बारिश बारिश गिर रही है, मोठमोठ्या दगडांवर आसूड मारत, है ना, बड़े बड़े पत्थरों पे जैसे जोर जोर से आवाज़ करते हुए धावत खळाळत वाहणारे पाणी, ये बड़े बड़े पत्थरों से उनके ऊपर गिर गिर के जोर से आवाज़ कर करके जो झरने बह रहे हैं वहाँ से, असे निसर्गाचे विहंगम दृश्य, एकदम निराला ही दृश्य, विहंगम यानी कि एकदम ही निराला दृश्य हमें वहाँ पर देखने को मिलता है। और ऐसे दृश्य को हम नज़रें फेर ले और उन्हें देख ना पाए तो हमारा कुछ मतलब ही नहीं रह जाता। त्या पावसाळी वातावरणात भजी वडे चहा, आहा हा क्या नाम ले लिया। उस बारिश के मौसम में भजी वड़े और चाय या चमचमीत मेनू, चमचमीत यानी मस्त एकदम मेनू, मजबूत चापायला वारंधा घाटातल्या टपऱ्यांसारखी दुसरी जागा नाही। मतलब ये चीज़ है, ये जो मेनू है खाने का, क्या मेनू है उनका? भजी वड़े चाह, गरम गरम भज्जी, गरम गरम वड़े, गरम गरम चाय और ये मस्त जो है टपरी, टपरी कहते हैं, नॉट अ प्रॉपर होटल, टपरी कहते हैं जैसे ये पतरा डाल के ऐसे ही छोटा सा स्टॉल जो लगा लेते हैं वो होता है टपरी।
तो टपऱ्यांसारखी दुसरी जागा नाही, ऐसी तो दूसरी जगह ही नहीं है। श्री वाघजाईच्या सोबतीने उभारलेल्या टपऱ्यांमधून हा राजेशाही खाना अगदी ताजा ताजा तयार केला जातो। अब ये जो दूसरा है क्या है, श्री वाघजाईच्या सोबतीने, वाघजाई एक टेम्पल है, वाघजाई देवी है, देवी का टेम्पल है, उसी से लग के जो है, है ना, वाघजाई सोबती, वाघजाईच्या सोबतीने, सोबतीने है ना, उसी से लग के बाजू में उभारलेल्या टपऱ्यांमधून, वो टेम्पल से बाहर निकलते ही जस्ट साइड में लग के ऐसे टपरियाँ बनाई हुई है पतरे की छोटी छोटी, और वहाँ पर हमें ये मिलता है राजेशाही खाना। राजेशाही खाना बोला गया है मतलब बड़े बड़े पकवान इस खाने के सामने फीके हैं, और ये बात एक अच्छा ट्रैवलर या हाइकर ही जान सकता है। जो हाइकिंग करने में मज़ा रखता है उन्हीं को पता है कि वड़े, भजी, वड़े और चाय का क्या मज़ा है। गरमागरम कांदा भजी, आहा हा, आलं लसूण घालून तळलेला गरमागरम बटाटे वडा, ओहो हो, लहसुन डाल के गरम गरम बटाटा वड़ा जो बनता है, आणि सोबत वाफाळलेला चहा और उसके साथ गरम गरम वाफ निकलती हुई चाय। बाहेर बसणाऱ्या बरसणाऱ्या पावसाकडे पाहत या गरमागरम मेनूचा आस्वाद घेत रान वाऱ्यांचं घोंघावण ऐकत विजेचं लख्खन चमकणं अन कडाडणं मनाच्या हार्ड डिस्कवर स्टोर करत कसा वेळ जातो तेच कळत नाही। अब ये जो लाइन देखो बहुत सुंदर लाइन है। बाहेर बसणार बरसणाऱ्या पावसाकडे, यानी हम टपरी में बैठे हैं और यहाँ पर बाहर जो है बारिश बरस रही है और वो बारिश को देखते देखते हम ये गर्मा गर्म मेनू जो है यानी भजी, कांदा भजी, वड़े और ये चाय, वो उसका आस्वाद यानी स्वाद लेते हुए और जो रान वाऱ्याचा घोंघावण ऐकत, यानी जो हवा सुर सुर चल रही है वैली में से उसकी जो आवाज़ आती है, विजेचं लखन चमकणं और जो बिजलियाँ चमकती है आणि कडाड कडाडणं मनाच्या हार्ड डिस्कवर स्टोर करत कसा वेळ जातो तेच कळत नाही। और जो बिजलियाँ कड़कती है और जो चमकती है वो सब देखते सुनते हुए जो जो भी चीज़ें हमारे हार्ट के डिस्क पे स्टोर हो रही है और वो चीज़ें देखते देखते टाइम ऐसे निकल जाता है कि पता ही नहीं चलता। बराच वेळ गेल्यावर थोडासा भिजावंसं वाटतं और अच्छा खासा समय बीतने के बाद में ऐसा लगता है कि जैसे अभी थोड़ा सा हमें भीग जाना चाहिए। पाय मोकळे करावेसे वाटतात, है ना, पाँव थोड़े खुले हो जाए, यानी इतनी देर तक तो या तो गाड़ी में बैठे थे या बाइक पे बैठे थे तो पाँव बंधे हुए थे, अब जैसे थोड़ा सा घूम फिर लो यहाँ पे, है ना, थोडं डेअरिंग करावंसं वाटतं, थोडासा ॲडव्हेंचर करें ऐसा लगता है। जर असं खरंच वाटत असेल तर इथे अशा जिगरबाज भटक्यांसाठी कावळ्या किल्ला सज्ज आहे। और अगर वाकई में आपको ऐसी ही इच्छा हो रही है तो ऐसे ही भटकेबाज है ना, भटकेबाज लोगों के लिए जो यहाँ वहाँ भटकते रहते हैं, घूमते रहते हैं थ्रिल के लिए, एडवेंचर के लिए, उनके लिए ये जो कावड़िया किला है, कावड़िया किला यहाँ का वरंधा घाट ऊपर स्थित है, वो एकदम बेस्ट प्लेस है, सज्जा है, यानी एकदम सूटेबल प्लेस है उन लोगों के लिए। कावळ्या किल्ला तसा बराच मोठा आहे, ऐसे तो कावळ्या किल्ला जो है बहुत ही बड़ा है। तो फोडूनच वरंधा घाटाचा शेवटचा टप्पा तयार केला होता। मतलब ये कावड़ा किला को ही तोड़कर, उसका एक पार्ट तोड़कर वरंधा घाट का आखिरी पड़ाव जो कहते हैं वो तैयार किया गया था। श्री वाघजाई मंदिराच्या बरोबर वरच्या भागात डोंगर माथ्याजवळ नऊ टाक्यांचा समूह आहे। अब ये जो वाघजाई मंदिर है, देवी का जो मंदिर है, उसी के बराबर ऊपर के भाग में ये पा ये किला है। और ये किला जो है एक्चुअली नौ टाकी, टैंक्स, वाटर टैंक्स जो हम बोलते हैं, पत्थरों में खोद खोद के बनाया गया है। काले काले पत्थर है, उन पत्थरों को खोद खोद के टंकियां बनाई गई है पानी स्टोर करने के लिए। और यही पानी यहाँ पर जो घाटी में जो ऊपर लोग रहते हैं उनके खाने पीने के काम आता है। यानी ये पानी जीवन है उन लोगों के लिए, यहाँ पे जो टंकियाँ हैं ये उन लोगों के लिए एक जीवन है। तो नऊ टाक्यांचा समूह आहे। कोणे एके काळी तो कावळ्या किल्ल्याचा एक भाग होता। तो ये जो कोने है ये एक टाइम पे, ये जो हम वरंधा घाट के कोने में खड़े हैं, ये जो है एक टाइम पर उस कावड़े किले का ही पार्ट था। भज्जी वडे चहाच्या टपऱ्यांच्या बाजूने, अभी हम हाँ, भज्जी वडे चहाच्या टपऱ्यांच्या बाजूने अवघ्या दहा पंधरा मिनिटांचं इथं जाऊन पोहोचत येते, पोहोचता येते। तो यानी जो हम जहाँ पर भज्जी वड़े खा रहे हैं ना, चाय पी रहे थे जहाँ पर, वहीं से लग के, उसी रास्ते से लग के, उसी साइड से अगर हम 10-15 मिनट और आगे जाते हैं तो हम यहाँ पर उस किले में पहुँच जाते हैं, कावड़िया किले में पहुँच जाते हैं। पाण्याला जीवन का म्हणतात ते इथं आल्यावर कळतं, है ना। पानी को जीवन क्यों कहते हैं वो यहाँ आके पता चलता है। काळ्याशार पाषाणात, पाषाण यानी पत्थर, काळ्याशार यानी काले काले, खोदलेली पाण्याची टाकी, ती टाकी यानी उन पत्थरों में से ही खोद के बनाई गई है टाकी। स्पेशली कोई मेटल वगैरह नहीं लगाया गया है, ये पत्थरों को ही खोद कर वहाँ पे टंकियाँ बनाई गई हैं। ती कित्येक वर्षी कित्येकांची तहान भागवत असतील कोण जाणे। कितने सालों से कितने लोगों की उसने भूख प्यास मिटाई होगी ये किससे पता। ओल्या वाटेने परत जाताना अंगावरचे कपडे हमखास रंगतात। और उसी गिले रास्ते से वापस जाने पर जो हमारे कपड़े ऑलरेडी गिले हैं वो वहाँ के कलर में थोड़े बहुत रंग जाते हैं, लाल लाल से या काले काले हो जाते हैं। कारण पायवाटच तरी पायवाटच तरी तशी रंगीली आहेत। वो ऐसा इसलिए क्योंकि जो हमारा रास्ता है वो भी रंगीला ही है, क्योंकि घाट में भी पत्थर तो होते ही है, साथ में मिट्टी भी लाल होती है वहाँ पे।
परत एकदा आपण डांबरी रस्त्यावर येतो। अब वहाँ से हम किले से निकलकर उस रास्ते से, कच्चे रास्ते से निकल कर वापस से डांबर के रास्ते पे आ जाते हैं। उजव्या हाताच्या वळणावर, उजव्या यानी राइट साइड, उजव्या हाताच्या वळणावर यानी राइट साइड के टर्न में कावळ्या किल्ल्याकडे जाणाऱ्या पायवाटेवर नजर थिरावते, स्थिरावते। वहाँ पर जो टर्न है उसमें कावळे किले की तरफ जाने के लिए पायवट है यानी कि रास्ता है। बांधीव पायऱ्या पार करून अरुंद पायवाटेने कारवीच्या झाडीतून हृदयाची धडधड वाढणारा ट्रैक शुरू होतो। यानी अब तो हमने जो शुरुआत में जो टंकियां हैं हमने वो देखी है, अब हम चढ़ रहे हैं किले पर, ठीक है। तो ये जो है वहाँ से निकलकर जो राइट साइड में टर्न जाता है वहाँ पर है, और वहाँ से जो इसका स्टेप्स चालू होता है यानी चढ़ाई जो चालू होती है, बहुत ही नैरो सा रास्ता है, अरुंद पायवाटेने, नैरो, अरुंद यानी नैरो, बहुत ही छोटा संकड़ा। और वहाँ पर कारवी, कारवी एक प्रकार का झाड़ है। इस झाड़ से जब हम निकलते हैं तो दिल की जो धड़कन है वो एकदम तेज़ हो जाती है, क्योंकि ये ट्रैक ही वैसा है, इस ट्रैक पर चलने से हमारे दिल की धड़कनें बहुत ही तेज़ हो जाती है। वरंधा घाटाच्या उत्तरेला पसरलेल्या डोंगराच्या सोंडेवरून जाताना डावीकडे खाली वरंधा घाटाचा कोकणात उतरत जाणारा वळ वळणावळणाचा रस्ता दिसतो। यानी जब हम उसके उत्तरेला, उत्तरेला यानी नॉर्थ, वरंधा घाटाच्या उत्तरेला पसरलेल्या डोंगराच्या सोंडेवरून, यानी नॉर्थ में जो स्प्रेड है उसका किला, वहाँ पर ऊपर जाकर जब हम खड़े होते हैं और जब हम लेफ्ट के साइड में नीचे देखते हैं वरंधा घाट को, क्योंकि हम तो राइट में मुड़े हैं तो अब हम पीछे लेफ्ट में ही देखेंगे ना, तो वहाँ पर जब हम वरंधा घाट देखते हैं, कोकण का उतारा यानी कि जो डाउन, अ, ट्रैक है वो जब हम देखते हैं तो वो रास्ते जो दिखाई देते हैं ऐसे गोल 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 माउंटेन से घूमते हुए वळवळ वळना वळणाचा रास्ता दिसतो है ना। एकदम ऊपर माउंटेन के एकदम टॉप पे जाके जब हम कोई पीछे से रास्ता देखते हैं ना नीचे का, तो वैसा गोल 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 घुमावदार रास्ता हमें वो दिखता है, वळना वळना, टर्न्स एंड टर्न्स। इथून पाय सटकला की थेट समर्थाच्या शिवथरघळीत, मतलब यहाँ से अगर अपना पाँव फिसला तो सीधा पहुंचेंगे भगवान के घर। किसके? समर्थांच्या शिवथरघळीत। तेव्हा जर कोकणात जायचं नसेल तर देशावरच्या मातीत सावधपणे पावल पावलं टाकत टाकत जायला हवं। तो अगर आपको वहाँ कोंकण में नहीं जाना है, समर्थ के यहाँ पे नहीं जाना है, भगवान के पास नहीं जाना है, तो आप ये जो ऊपर आप ट्रैक कर रहे हो तो एकदम सावधानी से एक एक पैर आपको टिकाना पड़ेगा, रखना पड़ेगा। डोंगरधारेच्या कड्यावरून जाणारी अरुंद पायवट, पायवाट एका सपाटीवर येऊन थांबते। और ये जो डोंगरधारेच्या कड्यावरून, मतलब जो पहाड़ के कोने कोने से ये जो अरुंद नैरो जो, अ, रास्ता है चलने का, वो एक सपाटीवर येऊन थांबते। सपाट मतलब एक प्लेन जगह आ जाती है। तो ये नैरो रास्ते से हम छोटे छोटे रास्ते से जो आगे चलते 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 गए तो वहाँ पर एक आगे नैरो एकदम प्लेन स्पेस आ जाता है। तशी सपाटी ही अरुंदच, लेकिन वो प्लेन जगह भी नैरो ही थी, मतलब ज़्यादा ब्रॉड नहीं थी। तिथून पुन्हा एकदा कारवीची झाडी बाजूला करत करत शेवटी एका टेकडाची टेकाडाची उतरण उतरून अखेरची चढाई समोर येते। अब वापस से हम उस सपाट जगह पर जब पहुँचते हैं तो वहाँ से भी हमें वही सेम जो कारवी है, कारवी झाड़ को साइड में करके एक लास्ट जो उतरन है वहाँ से उतर के, मतलब जब भी हम घाट जाते हैं तो उतार और चढ़ाव दोनों होते हैं, तो ट्रैक्स में भी वैसा ही होता है, उतार और चढ़ाव वैसे दोनों होता है। तो अब ये लोग जब पहुँच गए हैं वो प्लेन जगह पे, वो प्लेन जगह से आगे वापस से जब जाते हैं तो वहाँ पर एक थोड़ा सा उतार आता है और फिर उतार के बाद में वापस से उसका लास्ट जो शेवटच्या ज्योत्याचे सॉरी लास्ट चढ़ाई है वो वहाँ से है। मतलब एक टेकड़ी टाइप है, एक छोटा सा राउंड स्पेस टाइप है, टेकड़ी टाइप, हिल टाइप है, और वहाँ से उतर के है ना टेकाडाची उतरण उतरून वो टेकड़ी का उतरन से उतर के अखेरची चढ़ाई समोर येते, मतलब लास्ट ये जो ट्रैकिंग है हमारा उसकी आखिरी चढ़ाई सामने आती है। इथून वरंधा घाटांचं मस्त दर्शन घडतं। यहाँ पे वरंधा घाट का इतना बढ़िया दर्शन आपको देखने को मिलेगा कि क्या बताएं। डोंगराच्या सोंडेच्या शेवटी जोत्याने अवशेष आणि ढास ढासळून गेलेल्या बुरुजाचे अवशेष दिसतात। तो यहाँ पे जब हम उतरते हैं, अवशेष मतलब ये जो हम बोलते हैं रिमेन्स, डेब्रीज, जो किला जो कोलैप्स होकर गिर चुका है या जो पार्ट कभी बिल्ड हुआ है वो कोलैप्स हो चुका है, टूट चुका है, तो ऐसा हमको वहाँ पे वो पूरा उसका रिमेन्स जो है, डेब्रीज जो है वो हमको वहाँ पे दिखता है, बुरुजाचे यानी उस किले का। कोकणातला निसर्ग पाहत काही वेळ इथेच शांत उभं राहायला हवं, है ना। कोंकण का निसर्ग देखकर तो हमको ऐसे लगता है कि कुछ टाइम यहीं बस देखते ही रहो, देखते ही रहो। निसर्ग गीत अनुभवायला हवं। और यहाँ पे जो निसर्ग गीत है, यानी कि जो हवा चल रही है, पेड़ के पत्ते सरसर कर रहे हैं, ये यहाँ का अनुभव करने जैसा है बिल्कुल। परतीच्या प्रवासात डोळ्यात साठवलेले ते पावसाचे चार क्षण, चार क्षण, मतलब अब जब हम रिटर्न हो रहे हैं वहाँ से, अभी ट्रैक गए तो रिटर्न तो होना ही पड़ेगा, जब हम रिटर्न हो रहे हैं तो आंखों के सामने जो हमारे चार क्षण हैं बारिश के, वो अरुंद पाय वाटेवरून अनुभवलेला तो थरार और जो थ्रिल था उस छोटा सा नैरो रस्ते से वहाँ पर जाने का, कारवीच्या झाडाचे ते काड काडकन मोडणं और वो जो कारवी के झाड़ों को हम मोड़ मोड़ के आगे बढ़ रहे थे आणि त्याचा आवाज ऐकून काळजात लख्ख होणं, और सिर्फ उसका आवाज़ सुनकर एकदम दिल बैठ जाता था हमारा। हसता हसता रडवणारा आणि रडत रडत हसवणारा हा ट्रॅक एन्जॉय करायचा असेल तर वरंधा घाटाच्या दिशेने आपल्या गाडीची चाक वळवायलाच हवी। तो वही बोलते हैं, बोल रहे हैं, बिल्कुल सही कहा है कि हंसते हंसते रोने जैसा और रोते रोते हंसने जैसा अगर आपको ये ट्रैक एंजॉय करना है तो आपको ये वरंधा घाट तो एक बार अपनी गाड़ी लेकर आना ही चाहिए। बिल्कुल एकदम वर्थ है इस वरंधा घाट में अगर आप अपनी गाड़ी लेकर आए तो।
तो ये तो हो गया हमारा। अब मैं शब्दार्थ करा देती हूँ पहले आपको। चैप्टर तो हमारा ख़त्म हो चुका है, आई होप आपको एंजॉय हुआ हो। वेध यानी लक्ष्य, एम, बेफाम यानी सुसाट वेगाने, यानी बिंदास जो कहते हैं एकदम तेज़ी से, पोटभर मार खाणे यानी भरपूर मार खाणे, प्रत्यय यानी अनुभव, रोरावत यानी रो रो आवाज़ करत है ना, जोर जोर से आवाज़ करते हुए, विहंगम यानी विलोभनीय सुंदर, बहुत ही सुंदर, चापणे यानी खाणे, कारवी यानी एक झाड़, अवशेष यानी शिल्लक राहिलेले भाग, अवशेष यानी शिल्लक राहिलेले भाग। अब मैं आपको इसका जो है ये करा दूंगी, क्वेश्चन आंसर्स करा दूंगी। तो बहुत जल्द अब हम आ जाएंगे। ये हमारे सारे आंसर्स हैं, ghatat ghat varandha ghat। तो अब हम शुरू करते हैं हमारे वर्कशॉप से। पावसाळा सुरू झाल्याच्या लेखकाला जाणवणाऱ्या खूण, यानी बारिश शुरू हो गया, इस ये किन बातों से पता चल रहा है। पहला है सोसाट्याचा वारा आणि दूसरा पहिल्या पावसाची बातमी पसरवणारा मातीचा सुगंध। ओके, ये एक फ्लो चार्ट है। पावसाच्या आगमनाने गत काळातले क्षण जिवंत होतात। दूसरा है डोळ्यांसमोर येऊ लागतात। तिसरा पाण्यातून अलगदपणे वाहून जातात। आणि चौथा मग डोळ्यातला कोणता आणि बाहेरचा कोणता हेच कळत नाही। ये क्वेश्चन इसमें नहीं है, क्वेश्चन आप टेक्स्ट बुक में से आप देख सकते हो। ओके, ये आपका फ्रेम सेंटेंस टाइप है। जिगरबाज भटके, जिगरबाज भटके का मतलब है बराच वेळ गेल्यावर ज्यांना थोडे भिजावेसे वाटते, पाय मोकळे करावेसे वाटतात, म्हणून ज्यांना डेअरिंग करावेसे वाटते त्यांना जिगरबाज भटके म्हटले आहे। इस फ्रेज को एक्सप्लेन किया गया मीनिंग। रंगीली पायवाट, डोंगरमाथ्यावर नऊ टाक्यांचा समूह आहे, तिथे जायला एक पायवाट आहे। त्या टाक्यापासून परत जाताना या ओल्या वाटेवर आपले कपडे रंगतातच, म्हणून तिला रंगीली पायवाट म्हटले आहे। डोंगराची सोंड, कावळ्या किल्ल्याकडे जाणाऱ्या ट्रॅकवर वरंधा घाटाच्या उत्तरेला पसरलेल्या डोंगराचे जे सुळके आहेत ते सोंडसारखे दिसतात, म्हणून त्याला डोंगराची सोंड असे म्हटले आहे।
अभी ये स्वमत है। वरंधा घाटातील निसर्गाचे विहंगमय दृश्य तुमच्या शब्दांत वर्णन करा। तो चलिए शुरू करते हैं। पावसाळ्यात वरंधा घाटातील निसर्ग सौंदर्य मनोहरी असते। पाण्यावर हिरवी गर्द झाडी झुकलेली असते. त्यातून धबधबे रोरावत बाहेर पडतात. दरीमध्ये जिकडे तिकडे हिरवळ फुललेली असते. डोंगराला ढग बिलगलेले असल्यामुळे ते ढगाळलेले असतात. पाऊस सतत पडत असतो. मोठमोठ्या खडकांवर चाबूक मारीत पाणी खळाळत वाहत असते. हे दृश्य अतिशय विहंगम असते. डोळ्यांना खूप सुखावते. त्यातच अशी पाव अशा पावसा पावसाळी वातावरणात टपऱ्यांमध्ये भजी वडे चहा असा राजेशाही चमचमीत मेनू प्रवाशांना खपायला मिळतो खायला मिळतो. वापस से ये सेल्फ रिस्पॉन्स है। कावळ्या किल्ला कावळ्या किल्ला के ऊपर आपको लिखना है। जे जिगरबाज भटके आहेत त्यांच्यासाठी कावळ्या किल्ला सदैव तयार आहे असे लेखकांनी म्हटले आहे. वरंधा घाटातला कावळ्या किल्ला फार मोठा आहे. तो फोडून घाटाचा शेवटचा टप्पा तयार केला आहे. श्री वाघजाई मंदिराच्या वरच्या भागात डोंगरमाथ्याजवळ जो नऊ टाक्यांचा समूह आहे तो पूर्वीकाळच्या किल्ल्याचाच एक भाग होता. इथून खाली उतरले की डांबरी रस्ता लागतो. त्याच्या उजव्या हाताच्या वळणावर कावळ्या किल्ल्याकडे जाणारी अप्रतिम सुंदर छोटी पायवाट आहे. वरती डोंगराच्या सोंडेवर पोहोचता येते. डोंगरधारेच्या कड्यावरून जाणारी जी अरुंद पायवाट एका सपाटीवर उतरते तेथून शेवटचे चढणं चढण चढले की त्यावरून वरंधा घाटाचे सुरेख दर्शन होते. डोंगराच्या सोंडेच्या शेवटी कावळ्या किल्ल्याचे जोत्याचे अवशेष व ढासळून गेलेल्या बुरुजांचे अवशेष दिसतात. कावळ्या किल्ल्याची सफर अशी मनोहरी आहे. अभी जोड़िया जुड़वा है, ये विशेषण है और विशेष्य, विशेष्य यानी नाउन होता है और विशेषण यानी एडजेक्टिव्स। विहंगम, विहंगम दृश्य, गरमागरम कांदा भजी, घोंघावणारा वारा, काळाशार पाषाण, अरुंद पायवट। ओके, अब है पुढील वाक्यातील शब्दयोगी अव्यय ओळखा। शब्दयोगी अव्यय यानी कि आप प्रीपोजिशन जो बोल रहे हो, लेकिन प्रीपोजिशन इंग्लिश में हम समझ सकते हैं, लेकिन Marathi में शब्द योगी यानी जब हम किसी एक वर्ड के साथ में एक एडिशन के लिए, जैसे वर, खाली, साठी, ऐसे वर्ड जब हम ऐड करते हैं तो वो शब्द योगी अव्यय कहलाते हैं Marathi में। जैसे पुण्याहून महाडकडे जाणाऱ्या रस्त्यावर हिरवी हिरवी झाडी आहे।
पुण्याहून महाडकडे तो कडे एक आ गया है हाँ जाणाऱ्या रस्त्यावर वर ये दो दूसरा आया है ठीक है। चमचमीत मेनू मजबूत चापायला वरंधा घाटातल्या टपऱ्यांसारखी यहाँ पे है वर्ड सारखी दूसरी जगह नहीं है ना टपऱ्यांसारखी तो सारखी हमारा शब्दयोगी अव्यय है। जिगरबाज भटक्यांसाठी कावळ्या किल्ला सज्ज आहे भटक्यांसाठी तो इसमें है साठी ये वर्ड हमारा और इसी के साथ मेरा ये चैप्टर यहीं पे ख़त्म होता है। आशा करती हूँ आप सभी ने एंजॉय किया होगा। आ, फिर मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में तब तक के लिए ध्यान रखिए। Thank you.